Good morning. Today is 3rd of May 2017 and we are going to discuss the articles of the Hindu. सबसे पहले नजर डालते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला जो आर्टिकल है Fortified Food से रिलेटेड है, तो जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार Fortified Food होता क्या है और क्यों हमें आवश्यकता है Fortified Food की। नीचे का जो आर्टिकल है इंडिया और टर्की के रिलेशंस को लेकर है, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसे हम डिस्कस करेंगे। बीच का जो आर्टिकल बीच का आर्टिकल एम के नारायणन साहब द्वारा लिखा गया है, वो बता रहे हैं कि Kashmir में फिलहाल सिचुएशन कितनी ज़्यादा ग्रिम है और अपने कुछ सॉल्यूशंस भी दे रहे हैं Kashmir अनरेस्ट से निपटने के लिए। तो इसमें से हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को एक्सट्रैक्ट करके डिस्कस करेंगे। नीचे का जो आर्टिकल है क्लाइमेट चेंज या फिर ग्लोबल वार्मिंग के कारण में जो हमारे समुद्रों में पानी का स्तर जो है वो काफ़ी बढ़ रहा, बढ़ गया है और इससे जो छोटे आइलैंड कंट्रीज हैं उनके अस्तित्व पर सवाल खड़े हो गए हैं और भविष्य में उनके डूबने का खतरा पैदा हो गया है। तो इस आर्टिकल को हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे जो आर्टिकल है वो हामिद करजई के साथ में आज इंटरव्यू प्रकाशित किया गया है। ये पूर्व में अफगानिस्तान के राष्ट्रपति थे। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को यहाँ भी हम डिस्कस करेंगे। और उसके बाद उसके बाद डब्ल्यू एच ओ की नई गाइडलाइंस जिसमें सी डी फोर काउंट को इग्नोर करते हुए सभी लोग जो एड्स से पीड़ित हैं उनको एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी मिलनी चाहिए। तो इस आर्टिकल के बेसिक्स भी हम जानेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं फोर्टिफिकेशन वाले फूड के आर्टिकल से। यहाँ पे देखिए, देखिए हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमें काफ़ी सारे विटामिन्स, प्रोटीन्स और मिनरल्स की आवश्यकता होती है और हमारी जो डाइट है वो काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड होनी चाहिए। लेकिन कई बार ऐसा होता है कई कारणों के कारण में, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बताऊं तो गरीबी एक कारण है। गरीब लोग अपनी डाइट को कई बार डाइवर्सिफाइड नहीं कर पाते, यानी मिल्क या फिर जो एग्स वगैरह हैं उसको अफोर्ड नहीं कर पाते, या फिर कुछ और भी फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आपको बताऊं तो आप सिंपल एग्जाम्पल ले लीजिए यूपीएससी एस्पायरेंट्स का। यूपीएससी एस्पायरेंट्स काफ़ी बार अपनी पढ़ाई पर इतना ज़्यादा फोकस करते हैं कि अपनी डाइट पर ध्यान नहीं दे पाते, तो काफ़ी सारे मिनरल्स, विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है उनके अंदर में। ये सिर्फ दो तीन कारण हैं एग्जाम्पल के लिए। तो एक आंकड़े के अनुसार में देखिए हमारे वर्ल्ड की एक तिहाई जो पॉपुलेशन है वो आयरन, विटामिन या फिर आयोडीन की कमी से जूझ रही है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? देखिए इस चीज़ का एक समाधान है Fortified Foods, यानी हमारे खाने के अंदर में हम जो न्यूट्रिएंट्स, जिन न्यूट्रिएंट्स की हमारे बॉडी को आवश्यकता है वो एक्सटर्नली, आर्टिफिशियली यानी कृत्रिम रूप से हमारे खाने के अंदर में हम वो न्यूट्रिएंट्स ऐड कर दें, यानी इस पूरे प्रोसेस को कहते हैं फोर्टिफिकेशन ऑफ फूड। यानी देखिए मान लीजिए अगर आप चावल खा रहे हो, सिर्फ सिर्फ आप राइस या चपाती खा रहे हो, दूध या फिर जो दूसरी चीज़ें आपको खानी चाहिए, फ्रूट्स आपको खाने चाहिए, वो आप नहीं खा पा रहे हो, तो एक तरीका ये होता है कि आप अपने राइस या चपाती में उन न्यूट्रिएंट्स को ऐड कर दीजिए जो आपको मिलते हैं फ्रूट जिन्हें आप नहीं खा पा रहे हो। तो इस पूरी चीज़ को कहते हैं Fortified Foods या फोर्टिफिकेशन ऑफ फूड। तो यहाँ पे देखिए <clears throat> तो ये पूरी प्रोसेस जो है प्रोसेस ऑफ एडिंग माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, यानी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को हम ऐड करते हैं हमारे खाने के अंदर में और हमारे शरीर को स्वस्थ रखने की कोशिश करते हैं। तो ये जो हमारा फूड होता है वो फूड फोर्टिफिकेशन होता है। काफ़ी सारे एडवांटेजेस हैं इस चीज़ के। एक तो देखिए सबसे पहले तो सिंपल सा एग्जाम्पल है, हमारे शरीर को हम स्वस्थ रख सकते हैं और एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स की जिन जो हमें शरीर को चाहिए वो हमें मिल सकता है इस पूरे प्रोसेस से। ये फास्ट तरीका है, बिल्कुल अच्छा तरीका है और सेफ भी है ये सब जो है, इसलिए ये काफ़ी सारे एडवांटेजेस हैं फूड फोर्टिफिकेशन के।
उसके बाद में देखिए कुछ प्रायोरिटीज़ भी हैं जिनको हमें ध्यान में रखना होगा अगर हम फूड Fortified Food हम अगर हम अवेलेबल करवा रहे हैं जनता को। तो देखिए सबसे पहले तो देखिए आपको आयरन युक्त जो फूड है, यानी ऐसा फूड जिसमें आयरन अवेलेबल हो, वो आपको अवेलेबल करवाना पड़ेगा। क्योंकि देखिए आयरन की कमी की वजह से 20% मैटरनल डेथ होती है। मैटरनल डेथ वो डेथ होती है जब महिला की मौत हो जाती है प्रेगनेंसी के दौरान में, या फिर प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करने के 42 दिनों के अंदर अंदर जो मौत हो जाती है महिला की, उसको मैटरनल डेथ कहते हैं। तो 20% जो ये डेथ आती है, डेथ होती है वो आयरन की कमी की वजह से होती हैं। इवन <clears throat> अगर प्रेगनेंसी के दौरान जो महिलाएँ हैं वो एनीमिया से पीड़ित हैं, एनीमिया मतलब खून की कमी से पीड़ित हैं, या फिर आरबीसी के जो काउंट है वो कम है, तो इसका असर देखिए बच्चे को भी देखने को मिलता है। बच्चे का जो वजन है वो काफ़ी कम होता है और कॉग्निटिव एबिलिटीज़, कॉग्निटिव एबिलिटीज़ वो एबिलिटीज़ होती हैं जिसमें बच्चे अपने दिमाग की सहायता से चीज़ों को समझते हैं, लर्न करते हैं और परखते हैं। तो बच्चों का जन्म, यानी जो महिलाएँ एनीमिया, जो प्रेग्नेंट महिलाएँ एनीमिया की या फिर खून की कमी से जूझ रही हैं, तो बच्चों में भी काफ़ी तरह की कमियां पाई जाती हैं, उनका वजन काफ़ी कम होता है या फिर कॉग्निटिव एबिलिटीज़ हैं वो प्रभावित होती हैं। तो इसलिए <clears throat> बच्चों को देखिए विटामिन्स प्रोवाइड किए जाने चाहिए, जिंक या फिर दूसरे जो आवश्यक न्यूट्रिएंट्स हैं वो मिलने चाहिए, और खास करके छः महीने से लेकर बारह साल के बच्चों को, क्योंकि देखिए अगर छः महीने से लेकर बारह साल के बच्चों को अगर ये सब चीज़ें, ये न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं तो फ्यूचर में जाकर भविष्य में वो इन्फेक्शियस डिजीज से पीड़ित नहीं होंगे। तो वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड ये है कि देखिए <clears throat> एक सेकेंड, ये आ गया कि देखिए आप ये जो न्यूट्रिएंट्स के साथ साथ आपको ऑयल और फैट भी अवेलेबल करवाना होगा। क्यों? क्योंकि देखिए जब आपके शरीर में अगर ऑयल या फैट या फैट नहीं होगा, ये सब आप कंज्यूम नहीं करोगे तो आप न्यूट्रिएंट्स को एक प्रकार से एब्जॉर्ब भी नहीं कर पाएगी आपकी बॉडी। तो सरकार को चाहिए कि अगर आप Fortified Food अवेलेबल करवा रहे हैं तो ऑयल्स और फैट्स भी अवेलेबल करवाने होंगे। और दूसरा देखिए जो हमारे पुअर हाउस होल्ड हैं वो कई बार ये फैट या फिर ऑयल जैसी जो चीज़ें हैं वो मिस कर जाते हैं। और इसके साथ साथ सरकार को क्या चाहिए, जो ये Fortified Food है सरकार को अफोर्डेबल बनाना होगा, यानी सस्ता बनाना होगा। दिक्कत तो यही थी ना, जो अपने गरीब लोग हैं वो डाइवर्सिफाइड फूड को अफोर्ड नहीं कर पाते। तो अगर मान लीजिए Fortified Food महँगा होगा तो फिर फायदा ही क्या उस चीज़ का। तो सरकार को चाहिए ना सिर्फ जो इसको अफोर्डेबल बनाए बल्कि अवेलेबल भी करवाए। देश के दूर दराज के इलाकों में, जैसे ट्राइबल जो लोग हैं वो केवल माल न्यूट्रिशन की समस्या से पीड़ित होते हैं, तो उन दूर दराज के इलाकों में भी इन इस Fortified Food को अवेलेबल करवाया जाए। तो उस चीज़ से निपटने के लिए देखिए सॉल्यूशन ये हो सकता है कि पीडीएस के माध्यम से Fortified Food को अवेलेबल करवाया जाए। पीडीएस के माध्यम से जो फूड मिलता है वो सस्ता भी होता है और दूर दराज के इलाकों में अवेलेबल भी होता है। इसके साथ साथ जन्म के बाद पहले छः महीनों में ब्रेस्ट फीडिंग की भी आवश्यकता है। और देखिए लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस ये है कि Fortified Food अवेलेबल करवाया जाए, नहीं सॉरी शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन है कि जो ये Fortified Food है उसको अवेलेबल करवाया जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन तो यही होगा कि जो डाइट है वो डाइवर्सिफाइड होनी चाहिए, अवेयरनेस लोगों के अंदर में आनी चाहिए, और जो ये डाइवर्सिफाइड फूड है वो अवेलेबल भी होना चाहिए और अफोर्डेबल भी होना चाहिए। ये लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन है। शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन है सिर्फ ये जिसमें हम Fortified Food को अवेलेबल करवा रहे हैं। चलिए अगले आर्टिकल को डिस्कस करते हैं।
अगला जो आर्टिकल है देखिए इंडिया और टर्की के बीच में रिलेशंस को लेके हैं। टर्की के राष्ट्रपति मिस्टर अर्दगन भारत की विजिट पे आए। देखिए हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट की बात करें तो जो इंडिया और टर्की के रिलेशंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा हिस्टोरिकल हैं। मुगल रूलर्स और जो ऑटोमन एम्पायर था टर्की के अंदर में, दोनों के बीच में रिलेशंस थे वो काफ़ी घनिष्ठ थे और काफ़ी एक प्रकार से एम्बेसडर्स का आदान प्रदान होता था उस समय में भी। और देखिए जो मूवमेंट्स हैं, पोइट रूमी काफ़ी फेमस थे वहाँ पे, और वहाँ की सूफी मूवमेंट और हमारे देश में भक्ति और सूफी मूवमेंट्स के बीच में काफ़ी सिनर्जी को देखने को मिलती है। और बीसवीं शताब्दी की बात करें तो आपको याद होगा, हिस्ट्री के स्पेक्ट्रम की बुक में आपने पढ़ा भी होगा कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान में ऑटोमन एम्पायर को डिस एम्पायर यानी एक प्रकार से टुकड़ों में बांट दिया गया था, तो भारत में भी इसके खिलाफ में खिलाफत मूवमेंट चलाई गई थी, यानी टर्की के प्रति एक प्रकार से सिंपथी जाहिर की गई थी और मूवमेंट भी चलाई गई थी हमारे भारत देश में भी। तो इस प्रकार से देखिए हिस्टोरिकली रिलेशंस काफ़ी अच्छे थे, लेकिन दिक्कत ये पैदा हो गई कि देखिए जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ 1947 में, तो पाकिस्तान ने वो लिगेसी इनहेरिट कर ली, यानी टर्की के रिलेशंस पाकिस्तान के साथ तो अच्छे रहे लेकिन भारत के साथ उनके रिलेशंस काफ़ी अच्छे नहीं रहे। उसके लिए काफ़ी सारे रिस्पॉन्सिबल हैं। एक रीज़न तो ये है कि देखिए जो टर्की के फिलहाल के राष्ट्रपति हैं वो इस्लाम की तरफ उनका रुझान काफ़ी ज़्यादा है और इसलिए वो पाकिस्तान की तरफ ज़्यादा आकर्षित होते हैं और पाकिस्तान के साथ उनके रिलेशन काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन इंडिया के साथ टर्की के रिलेशंस अच्छे नहीं रहे आज़ादी के बाद से। तो ये बात आपको याद रखनी होगी। तो अभी भी देखिए जब वो भारत की देश की विजिट पर आए तो उन्होंने यहाँ भारत की विजिट पर आने से पहले कुछ इस तरह की स्टेटमेंट्स दिए जो अपने आप में काफ़ी एक प्रकार से रिलेशंस को और ज़्यादा ख़राब करते हैं। उन्होंने देखिए कहा कि Kashmir को, Kashmir एक ऐसा मुद्दा है जिसको मल्टीलेटरली सोल्व करना चाहिए, जबकि ये इंडिया के हितों के खिलाफ है और इंडिया ने इस बात का बार बार विरोध किया है। इंडिया ने हमेशा Kashmir को बायलेटरल इशू बताया है। तो ये स्टेटमेंट कहीं ना कहीं इंडिया को अच्छी नहीं लगी। और दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि देखिए पहले जब इंडिया को न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में एंट्री मिलने वाली थी तो टर्की ने इस बात का पुरजोर विरोध किया था। अब वो कह रहे हैं कि एनएसजी में इंडिया को एंट्री मिलनी चाहिए लेकिन उसके साथ साथ पाकिस्तान को भी मिलनी चाहिए, और यह बात इंडिया को कतई गवारा नहीं है, क्योंकि देखिए अगर न्यूक्लियर से रिलेटेड अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे तो इंडिया का ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रहा है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में जैसे ही हमने एक्सपेरिमेंट किया उसके बाद में हमने मोरेटोरियम लगा दिया और हमारा नो फर्स्ट यूज़ का डॉक्ट्रिन भी है, जबकि पाकिस्तान का ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी बेकार है। पाकिस्तान के जो साइंटिस्ट हैं जिनको श्रेय जाता है पाकिस्तान ये न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट का, ए क्यू खान, उन्होंने तो ये टेक्नोलॉजी काफ़ी सारे देशों को बांट दी, जैसे इवन नॉर्थ कोरिया को भी इन्होंने ही टेक्नोलॉजी दी है, ए क्यू खान ने, पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे, ऐसा आरोप भी लगता है। और इसलिए ये दो बातें हैं इंडिया को अच्छी नहीं लगी। तो इंडिया ने भी क्या किया काउंटर करने के लिए, इंडिया ने ठीक अर्दगन यानी जो टर्की के प्रेसिडेंट अर्दगन हैं उनकी विजिट से ठीक पहले साइप्रस के प्रेसिडेंट भी इंडिया की विजिट पे आए। और मैं आपको बता दूं साइप्रस जिनके प्रेसिडेंट यहाँ पे भारत की विजिट पे आए थे उनके रिलेशंस अच्छे नहीं है टर्की के साथ में, और यह बात टर्की को भी अच्छी नहीं लगी। ये देखिए यहाँ पे साइप्रस है। <clears throat> ये साइप्रस है, यहाँ पे आइलैंड है मेडिटेरियन सी में। और दिक्कत यह है कि टर्की और साइप्रस के रिलेशंस अच्छे नहीं हैं। क्यों अच्छे नहीं है कि साइप्रस का जो नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पे टर्की ने कब्जा करके रखा है, 1970 के आसपास उन्होंने यह कब्जा किया था, तो इसलिए दोनों देशों के बीच रिलेशंस अच्छे नहीं हैं। तो टर्की के राष्ट्रपति की विजिट से पहले, ठीक पहले साइप्रस के राष्ट्रपति हमारे देश की विजिट पे आए और हमने सिग्नल दे दिया टर्की को कि अगर आप इस तरह की स्टेटमेंट दोगे तो हम भी पीछे नहीं हटेंगे और हमें भी, हम भी हमारे जो रिलेशंस है उसी हिसाब से टैकल करेंगे। इसके अलावा जो आर्मेनिया है, यहाँ पे देखिए आर्मेनिया और टर्की के रिलेशंस भी अच्छे नहीं हैं। क्यों? क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान में आर्मेनिया के लोगों पे मैसेकर यानी नरसंहार हुआ था, जिनोसाइड हुआ था, तो आज भी टर्की और आर्मेनिया के रिलेशंस अच्छे नहीं हैं। तो हमने हमारे वाइस प्रेसिडेंट को आर्मेनिया की विजिट के लिए भेज दिया टर्की के राष्ट्रपति की विजिट से पहले। तो हमने एक सिग्नल दे दिया कि या तो आप अपने जो रिलेशंस है वो ठीक से हैंडल कीजिए, नहीं तो हम भी उसी तरह से हमारे रिलेशंस हैंडल करेंगे आपके साथ में। तो वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड देखिए, इन सब चीज़ों के बावजूद जो रेपो है टर्की के राष्ट्रपति अर्दगन और नरेंद्र मोदी के बीच में वो काफ़ी अच्छी रेपो देखने को मिली और दोनों ने प्लेज किया, प्रोमिस किया कि जो बायलैटरल ट्रेड को बढ़ावा देंगे, जो कि पिछले कुछ सालों में बढ़ने की बजाय घट रहा है। उसके बाद, उसके बाद में उन्होंने ये भी कहा कि देखिए जो एयर कनेक्टिविटी है उसको इंप्रूव करेंगे और टूरिस्ट का आवाजाही, आवाजाही है वो बढ़ेगी। और इवन मिस्टर अर्दगन ने यह भी कहा कि जो टर्की है वो सपोर्ट करता है इंडिया की जो बिड है यूनाइटेड नेशंस में, यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट के लिए जो इंडिया की बिड है उसको सपोर्ट करेगा टर्की। लेकिन उन्होंने ये स्ट्रिंग्स के साथ में ये बात कही, उन्होंने कहा कि इंडिया के साथ साथ वो कई और देशों की बिड को भी सपोर्ट करते हैं। तो काइंड ऑफ स्ट्रिंग्स उन्होंने रख दिया और कंडीशनल उन्होंने ये बात रखी। उसके बाद में देखिए ये कहते हैं कि देखिए ये इंडिया की डिप्लोमेसी का एक हिस्सा है। कुछ लोग ऐसा क्वेश्चन रेज कर रहे हैं कि अगर रिलेशंस अच्छे नहीं है टर्की के साथ में तो क्यों टर्की के प्रेसिडेंट को एक प्रकार से इन्वाइट किया गया। तो देखिए क्वेश्चन ये उठता है कि रिलेशंस तो हमारे पहले यूएई और सऊदी अरेबिया के साथ भी अच्छे नहीं थे, वो भी पाकिस्तान की सपोर्ट हमेशा करते थे, लेकिन आज इंडिया की डिप्लोमेसी के कारण में ऐसा वक्त आ गया कि आज हमारे जो रिलेशंस हैं वो यूएई और सऊदी अरेबिया के साथ काफ़ी अच्छे हैं और इसीलिए टर्की के साथ में भी इंडिया रिलेशन सुधारना चाहता है। और ये हमारी डिप्लोमेसी का एक पार्ट है कि कभी तो फ्यूचर में ऐसा समय आएगा कि जो टर्की है वो पाकिस्तान का साथ छोड़ के एक न्यूट्रल अप्रोच अपनाएगा कम से कम। तो ये पूरा आर्टिकल था। अगला जो आर्टिकल है Kashmir के ऊपर में है, एम के नारायणन साहब द्वारा लिखा गया ये आर्टिकल है। ये कहते हैं कि देखिए Kashmir की सिचुएशन काफी ग्रिम है, वायलेंट प्रोटेस्ट लगातार हो रहे हैं और वहां में कुछ लोगों की जानें भी गई और हमारे जो आर्म्ड पर्सनल हैं, हमारे आर्म फोर्सेस के जवान भी शहीद हुए, जो कि अपने आप में काफ़ी एक प्रकार से चिंतनीय विषय है। ये कहते हैं कि देखिए काफ़ी तरह की दिक्कतें हैं और काफ़ी तरह की ऐसी बातें हैं जिस पे इंडिया को गौर करना चाहिए कि इस बार देखिए ऐसा नहीं है कि पहली बार Kashmir में सिचुएशन है वो काफ़ी ख़राब है। इवन हाल फिलहाल में 2008 और 2010 में भी सिचुएशन काफ़ी ख़राब थी, लेकिन इस बार दिक्कत यह है कि जो मिलिटेंट्स हैं, जो आतंकवादी हैं, उनका संबंध पाकिस्तान बेस्ड जो आतंकवादी संगठन जैसे कि लश्कर तैयबा या फिर जैश ए मोहम्मद से काफ़ी कम है। होम ग्रोन मिलिटेंट्स काफ़ी ज़्यादा हैं जिनका संबंध हिजबुल मुजाहिदीन से है, जो Kashmir बेस्ड आतंकवादी संगठन है। और जो पूरा जो प्रोटेस्ट हो रहा है वहां पे कोई लीडर नहीं है, सभी अपने आप को लीडर समझ के प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो भी अपने आप में काफ़ी चिंतनीय बात है। और देखिए पाकिस्तान तो पहले भी एक प्रकार से, या हमने पहले भी डिस्कस किया था कि पाकिस्तान तो देखिए पहले से इंस्टिगेट करता है आतंकवादियों को या फिर लोगों को, लेकिन इस बार दिक्कत यह है कि जो सिचुएशन है वो होम ग्रोन ज़्यादा है। ये एक प्रकार से अपने आप में काफ़ी दुखद बात है। और क्या कहते हैं ये, ये कहते हैं कि देखिए सोशल मीडिया है वो आग में घी डालने का काम कर रहा है और यह एक प्रकार से इनएक्सप्लेनेबल है कि क्यों आउटर इनकाउंटर की साइट पे जो लोग हैं वहाँ पे दौड़ते हैं और आर्मी को एनकाउंटर ऑपरेशन चलाने से रोकते हैं, क्योंकि सबको पता है कि एनकाउंटर की साइट पर जाने से जान को खतरा आ जाएगा, फिर भी लोग आखिरकार क्यों वहाँ जाते हैं। और इसका संकेत, क्योंकि देखिए रीज़न साफ साफ है, Kashmir के लोग हैं वो काफ़ी एलियनेटेड महसूस कर रहे हैं और काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड महसूस कर रहे हैं। इसी वजह से वो लोग जो हैं आर्मी से भी लोहा लेने से नहीं डर रहे, और क्योंकि देखिए उनको यूँ लगता है कि सिचुएशन इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है कि इवन इससे अच्छा तो है मर ही जाएँ, इस प्रकार की सिचुएशन है, आर्टिकल कह रहा है। और उसके बाद में देखिए ये कहते हैं कि सोशल मीडिया है या फिर उसका जो प्रोपगेंडा है उसको एनकाउंटर नहीं कर पा रहा है जो इंडिया है, और जो पाकिस्तान के जो लोग हैं या फिर पाकिस्तान के जो पब्लिक रिलेशंस डिपार्टमेंट है वो भी काफ़ी ज़्यादा फंड्स दे रहा है सोशल मीडिया में, जो ग्रुप्स हैं वहाँ पे जो चल रहे हैं, एडमिन्स को पैसा दिया जा रहा है ताकि एक प्रकार से नफरत फैलाई जा सके इंडिया के खिलाफ में और जिसका यूज किया जा सके इंडिया के खिलाफ में। वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड में ये कहते हैं कि देखिए इनके कुछ अपने अलग से सॉल्यूशंस हैं। ये कहते हैं कि देखिए चीज़ों को सबसे पहले आइडेंटिफाई करना होगा कि एक्चुअल दिक्कत है क्या, क्यों लोग एनकाउंटर साइट की तरफ जा रहे हैं। और दूसरा ये कहते हैं कि देखिए कुछ तो अगर मान लीजिए इंडिया Kashmir को ऑटोनॉमी नहीं देना चाहता, कम से कम उनको सेंस ऑफ ऑटोनॉमी तो देना चाहिए, उनको लगना चाहिए कि जो इंडिया है वो सीरियस है और Kashmir को लोगों को लेके, और क्रेडिबिलिटी एक प्रकार से बननी चाहिए इंडिया और Kashmir के बीच में। और उसके बाद में एक अपील करनी चाहिए, पीस की, शांति की इम्पेशेंट अपील करनी चाहिए। और उसके अलावा <coughs> उसके अलावा देखिए सबसे बातचीत करनी चाहिए, चाहे वो हुर्रियत हो, सेपरेटिस्ट ग्रुप्स हो या फिर कोई भी बातचीत के लिए अगर तैयार है तो उनसे बातचीत करनी चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा जॉब्स प्रोवाइड किए जाएं Kashmir के अंदर में, और पाकिस्तान से भी बातचीत की जाए। बातचीत इसलिए नहीं की जाए कि पाकिस्तान मान जाएगा, लेकिन बातचीत इसलिए ज़रूरी है कम से कम जो वहाँ पे हार्डलाइनर्स हैं, वो सेपरेटिस्ट हैं, वो उनको तो लगेगा कम से कम इंडिया सीरियस है। तो इनके कुछ सोल्यूशंस हैं, ये सारे सोल्यूशंस हैं। उसके बाद में अगला आर्टिकल देखिए इन छोटे छोटे आइलैंड से रिलेटेड है। ये देखिए पैसिफिक ओशन में छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, जैसे टुवालू या फिर जो यहाँ पे देखिए पपुआ न्यू गिनी या ऑस्ट्रेलिया की साइड में या फिर कई और जगह पे भी हैं, सिर्फ पैसिफिक ओशन में नहीं, हमारे पूरे वर्ल्ड मैप में कई हिस्सों में ये छोटे छोटे आइलैंड्स फैले हुए हैं। और दिक्कत यह है कि देखिए ग्लोबल वार्मिंग के कारण में समुद्र का जो स्तर है, पानी का जो लेवल है समुद्र में, वो बढ़ रहा है, तो खतरा पैदा हो गया कि ये डूब जाएंगे। तो काफ़ी चीज़ों की आवश्यकता है, यहाँ पे जो लोग रह रहे हैं उनको एक प्रकार से दूसरे कंट्रीज़ को एकोमोडेट करना चाहिए, और ये, ये सब चीज़ें डिस्कस की गई हैं इस आर्टिकल से। चलिए शुरुआत करते हैं।
देखिए, बावन ऐसे छोटे छोटे देश हैं जो वल्नरेबल हैं एक प्रकार से, और ये काफ़ी कम एमिशंस करते हैं। दिक्कत यह है कि इनकी कोई गलती भी नहीं है और काफ़ी कम ग्रीन हाउस गैसेस को ये एमिट करते हैं, और इन बावन छोटे छोटे आइलैंड्स में बासठ मिलियन लोग रहते हैं और एक प्रकार से क्लाइमेट डिसरप्शन के पहले ये विक्टम्स हैं। और उसके बाद में देखिए काफ़ी तरह के इमीडिएट रेमेडीज़ की आवश्यकता है, जैसे माइग्रेशन, यहाँ से अगर कोई माइग्रेशन होता है तो दूसरे देशों को उस माइग्रेशन को एब्जॉर्ब करना चाहिए। इसके अलावा इनको कंपनसेशन भी मिलनी चाहिए ताकि ये एक प्रकार से अडोप्ट कर सके अपने आप को क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट से निपटने में। और इवन जो ग्रीन हाउस गैसेस का जो एमिशंस है पूरे वर्ल्ड में वो भी कम होना चाहिए। जो पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट हुआ था उसको पूरी एक प्रकार से एनर्जी से सभी देशों को इंप्लीमेंट करने की कोशिश करनी चाहिए। और भी काफ़ी तरह की दिक्कत होती है देखिए इनके साथ में क्लाइमेट चेंज के कारण में, जैसे desertification, soil erosion, coast lines हैं वो इरोड हो रही हैं, तूफान बहुत ज़्यादा आते हैं, ये सब चीज़ों का सामना भी इनको करना पड़ रहा है। <clears throat> देखिए इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो रियलाइज़ नहीं कर पा रही है कि इनकी भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है यहाँ से जो इन छोटे छोटे आइलैंड से जो माइग्रेशन हो रहा है उनको एकोमोडेट करने में। अब देखिए मान लीजिए आने वाले टाइम में फ्यूचर में अगर ये छोटे छोटे जो आइलैंड्स हैं वो डूब जाएंगे तो इनके लोग कहाँ जाएँ। इसीलिए जो टुवालू छोटा सा आइलैंड है, हमने जो देखा मैप में, यहाँ पे देखिए ये टुवालू आइलैंड है ये वाला, तो इनके प्राइम मिनिस्टर ने न्यूजीलैंड जो इनके साथ लगता देश है इनसे प्रार्थना की कि आप हमारे लोगों को एकोमोडेट कीजिए क्योंकि हमारा जो देश है आइलैंड तो है वो आने वाले टाइम में डूब जाएगा। लेकिन न्यूजीलैंड ने कहा कि देखिए सिर्फ एक साल के अंदर में 75 लोगों को एकोमोडेट कर सकते हैं हम आपके देश से, और इस ऐसे तो देखिए 140 साल लग जाएंगे जिससे पूरी की पूरी जो पॉपुलेशन है वो टुवालू की वो एकोमोडेट हो पाएगी या फिर उन वो माइग्रेट हो पाएगी, जो कि अपने आप में काफ़ी चिंताजनक और हास्यास्पद बात है। और ऑस्ट्रेलिया ने तो इवन साफ साफ इनकार ही कर दिया। ऑस्ट्रेलिया ने कहा कि नहीं, हम दूसरे देशों से माइग्रेशन को एकोमोडेट या फिर एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। तो ये कहते हैं कि देखिए एडोप्शन यानी क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए एडोप्शन की जो खर्चा है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो आंकड़े के अनुसार 2080 तक 187 बिलियन डॉलर लग जाएंगे एडोप्शन हासिल करने में। लीगल जो एनालिस्ट है वो कहते हैं कि इसके लिए एक इंटरनेशनल कंपनसेशन कमीशन का एक प्रकार से इसको इस्टेब्लिश किया जाए ताकि ये सब चीज़ें देख सके, वो कमीशन जो है वो देख सके कि कितनी ज़्यादा कंपनसेशन की आवश्यकता है इन छोटे छोटे आइलैंड कंट्रीज़ को और कितना फंड चाहिए इंटरनेशनल कंट्रीज से। सिचुएशन कितनी ज़्यादा ग्रीम है। सिचुएशन देखिए कहते हैं कि अगर मान लीजिए ग्रीन हाउस गैस एमिशंस जो है वो 2050 तक 50% बढ़ जाएगा, रिपोर्ट्स ऐसा कह रही हैं। अगर मान लीजिए ये जो एमिशंस हैं उसको कम भी कर दें हम कुछ हद तक, तो भी खतरा इतना तो है ही कि वो डूब जाएंगे, यानी डूबने से तो हम उनको बचा नहीं सकते, लेकिन थोड़ा बहुत डिले हम कर सकते हैं। डिले तब कर सकते हैं जब ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को एक प्रकार से हम कंट्रोल में रखें तो कुछ और ज़्यादा सालों के लिए वो डूबने से बच जाएंगे। और इसके लिए और भी कई सारी चीज़ें हमें उठानी पड़ेंगी, जैसे coastal protection, population consolidation, rain harvesting, storage, alternative methods of growing fruits and vegetables, यानी फर्स्ट जो हमारे फ्रूट्स या फिर सब्जियाँ हैं उनको उगाने के दूसरे तरीके हमें खोजने होंगे। तो ये सब चीज़ें हैं हमें करने होंगे अगर हम अवॉइड करना चाहते हैं थोड़े समय से, थोड़े समय के लिए कि जो आइलैंड कंट्रीज़ हैं वो ना डूबें। लेकिन जो कॉस्ट है इन सब चीज़ों की वो बहुत ज़्यादा है। वे फॉरवर्ड में क्या आता है? देखिए, एकमात्र सॉल्यूशन ये है कि पॉलिटिकल प्रेशर को बढ़ा बढ़ा एक प्रकार से पॉलिटिकल प्रेशर को बढ़ाया जाए दूसरे जो इंटरनेशनल कंट्रीज़ हैं उनके ऊपर, ताकि वो सीरियस हों। अब देखिए, जैसे ट्रंप हैं, ट्रंप तो बात कर रहे हैं कि पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट को भी एक प्रकार से निरस्त कर दिया जाए, और जबकि जरूरत है कि उससे भी ज़्यादा एक एग्रेसिव एग्रीमेंट आना चाहिए ताकि ये छोटे छोटे देश हैं वो डूबने से बच जाएं। तो इसके लिए एक फोरम का निर्माण करने की आवश्यकता है। जो ये फोरम होगा इन छोटे छोटे आइलैंड कंट्रीज़ का, वो नेगोशिएट करेगा बाकी देशों से और उनसे कंपनसेशन मांगेगा, क्योंकि देखिए कंपनसेशन की मांग मांग तो पहले से हो रही है और international framework convention on climate change उन्नीस सौ बानवे है, उनमें बात भी की गई है कि ग्लोबल वार्मिंग से निपटने के लिए जो डेवलप्ड कंट्रीज यानी जो अमीर देश हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज को पैसा देंगे। डेवलपिंग ना सिर्फ डेवलपिंग कंट्रीज को बल्कि जो छोटे छोटे देश हैं जैसे कि ये जो डूब जाएंगे उनको भी पैसा मिलेगा ताकि एडोप्शन वो कर सकें और एक ऐसी रणनीति तैयार कर सकें जो क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट से उनको बचा सकती है थोड़े समय के लिए कम से कम। और उसके अलावा एक ट्रिब्यूनल की भी आवश्यकता है जो कि जो ये छोटे छोटे देश हैं इनके जो क्लेम्स हैं उनको सेटल कर सके जल्द से जल्द। तो ये पूरा आर्टिकल था। अगला जो आर्टिकल है वो हामिद करजई जो अफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति से, उनके इंटरव्यू से लेके कुछ पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे। देखिए, आपको याद होगा अमेरिका ने कुछ दिन पहले जो मदर ऑफ ऑल बॉम्ब्स यानी न्यूक्लियर बॉम्ब के बाद में सबसे जो खतरनाक बॉम्ब है उसको गिराया अफगानिस्तान के एक प्रोविंस में। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे गिराया गया था। तो सबसे पहले तो हामिद करजई इस बात का विरोध कर रहे हैं। ये कहते हैं कि देखिए पिछले दो साल से जो आईएसआईएस है वो अफगानिस्तान के अंदर मौजूद है और वहां पे उन्होंने गुफाओं पर कब्जा भी करके रखा है और अमेरिका को इन सब बातों का पहले से पता था। तो ये कहते हैं ये तो सिर्फ एक दिखावा है, आखिरकार दो साल तक क्यों अमेरिका इंतजार कर रहा था, क्यों आईएसआईएस को मौका दिया गया ताकि वो अपनी जड़ें जमा सकें अफगानिस्तान के अंदर में। तो ये कहते हैं कि देखिए अमेरिका जानबूझ के डबल स्टैंडर्ड खेलता है। और दूसरा ये कहते हैं कि देखिए अमेरिका 2002 से फ्लिप फ्लॉप की पॉलिसी अपनाता है, यानी अमेरिका बार बार कहता है, सबको पता है कि देखिए जो पाकिस्तान है वो तालिबान को सपोर्ट करता है और इससे अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी नहीं आ पा रही है। यहाँ से ता, तालिबान के जो आतंकवादी हैं वो अफगानिस्तान के अंदर में जाते हैं और इसलिए शांति नहीं आ पाती है। फिर भी बार बार अमेरिका जो है पाकिस्तान को हेल्प प्रोवाइड करता है जिससे अफगानिस्तान के अंदर में इंस्टेबिलिटी रहती है, ऐसा कहते हैं हामिद करजई। तो ये देखिए, उसके बाद में हामिद करजई से पूछा गया कि देखिए अगर आप कहते हो कि यूएस इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन अब तो रशिया भी एक प्रकार से लेजिटिमेसी प्रोवाइड कर रहा है तालिबान को, वो भी तालिबान से बातचीत के लिए तैयार है। और अभी रशिया ने एक बातचीत शुरुआत करी, यानी स्ट्रेटेजिक आर्क जो है जिसमें काफ़ी सारे कंट्रीज़ हैं, Iran, China, India, Central Asia और इवन पाकिस्तान और तालिबान की भी उसके अंदर में है। तो इस बात का जवाब देते हैं हामिद करजई कि देखिए तालिबान से बातचीत इंडिया के लिए मना है, मतलब इंडिया बातचीत के लिए तैयार नहीं है तालिबान से, और इंडिया एक प्रकार से तालिबान को आतंकवादी संगठन मानता है और कहता है कि इनकी जो अपनी पर्सनल राय रखते हैं, और ये कहते हैं कि मैं भी तालिबान को अब अफगानिस्तान का दोस्त नहीं मानता, क्योंकि देखिए पहले तो ये कहते हैं, पहले पहले तो मुझे लगता था कि तालिबान के जो लोग हैं अफगानिस्तान के लोग ही हैं, लेकिन जिस प्रकार से तालिबान के आतंकवादियों ने इवन इनोसेंट यानी निर्दोष लोगों को मारा है अफगानिस्तान के अंदर में, इससे तो साफ साफ यही पता लगता है कि वो ह्यूमन बींग्स हैं ही नहीं, वो शांति चाहते ही नहीं। और ये कहते हैं तालिबान को एक चीज़ समझने की आवश्यकता है कि अगर आप चाहते हो कि यूएस जाए अफगानिस्तान से तो आपको अटैक्स करना बंद करना पड़ेगा, क्योंकि जितना ज़्यादा तालिबान अटैक्स करेगा यूएस उतने ही ज़्यादा दिन अफगानिस्तान के अंदर में रहेगा, और यह बात तालिबान को समझने की आवश्यकता है, ऐसा कहते हैं हामिद करजई। <clears throat> उसके बाद में क्या है, उसके बाद में ये कहते हैं कि देखिए इनसे जब पूछा गया जो इंडिया है, इंडिया के रिलेशंस तो अब यूएस के साथ में और ज़्यादा अच्छे हो गए हैं, तो ये कहते हैं कि देखिए और यूएस एक बात एक प्रकार से प्रेशराइज कर रहा है इंडिया को कि अफगानिस्तान में वो अपना पार्टिसिपेशन बढ़ाए। तो ये ये कहते हैं देखिए इंडिया से तो पहले से काफ़ी सालों से ये कहते हैं मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इंडिया अपना पार्टिसिपेशन बढ़ाए अफगानिस्तान के अंदर में और वहां पे स्टेबिलिटी लाने में सहायता करे। तो इंडिया को ऐसा करना चाहिए, लेकिन यूएस के कहने पे नहीं करना चाहिए, इंडिया की खुद की फॉरेन पॉलिसी ऐसा होना चाहिए। यूएस तो कल को कुछ भी कह सकता है, आज यूएस कह रहा है कि इंडिया अपना पार्टिसिपेशन बढ़ाए अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी को लेकर, कल यूएस यूं भी कह सकता है कि इंडिया पीछे हट जाए और पार्टिसिपेशन निभाना बंद कर दे। क्या इंडिया बाद में पीछे हट जाएगा? कतई नहीं हटेगा। तो इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है वो इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, ऐसा कह रहे हैं हामिद करजई। आगे क्या कहते हैं, बस इतना ही कहते हैं, आगे कुछ कहते ही नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। अगला जो आर्टिकल है ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, तीन चार पॉइंट्स इसमें से इंपॉर्टेंट है। क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं? देखिए एक चीज़ होती है, जो लोग एड्स से पीड़ित होते हैं उनका सी डी फोर काउंट है वो काफ़ी कम हो जाता है। सी डी फोर काउंट मतलब लिम्फोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स होते हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं, जिससे शरीर की जो इम्यूनिटी है वो काफ़ी कम हो जाती है। तो डब्ल्यू एच ओ ने 2002 में गाइडलाइंस दी कि ऐसे लोग जो एड्स से पीड़ित हैं और उनका जिनका सी डी फोर जो काउंट है वो 200 से कम है, 200 से कम होने का मतलब ये है कि वहाँ पे उनके जो लोग जिन एड्स से पीड़ित लोगों का जो ये सी डी फोर काउंट है वो 200 से कम है, इसका मतलब है कि वो स्टेज थ्री में है, क्योंकि आमतौर पे नॉर्मल जो लोग लोग होते हैं उनका जो ये सी डी फोर काउंट होता है वो 500 से 1600 के बीच में होता है। तो 200 है, इसका मतलब है कि इम्यूनिटी है वो शरीर की काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है। और डब्ल्यू एच ओ ने यह कहा था कि देखिए जिन लोगों का सी डी फोर काउंट 200 से कम है उनको एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी दी जाए। एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी क्या होती है? एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी एक kind of combination of drugs होता है, क्योंकि देखिए जो ये वायरस है एच I we जो वायरस है एड्स में, इसको ख़त्म तो नहीं किया जा सकता, लेकिन कई तरह के ड्रग्स को अगर मिला के यूज किया जाए तो एक प्रकार से उस वायरस की ग्रोथ को रोका जा सकता है। और एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी उस वायरस, यानी ये थेरेपी का नाम ही ये है कि इसमें कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग्स यूज होता है और इससे वायरस की ग्रोथ जो है वो रुक जाती है और शरीर की जो इम्यूनिटी है वो मेंटेन रहती है। तो डब्ल्यू एच ओ ने यह कहा था कि देखिए 2002 में कि एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी सिर्फ उनको मिलनी चाहिए जिनमें जो सी डी फोर जो काउंट है वो 200 से कम है, यानी इम्यूनिटी है वो काफ़ी कम हो चुकी है। और 2013 की जो गाइडलाइंस हैं उन, उन्होंने कहा कि ये जो सी डी फोर काउंट है वो बढ़ा दिया। उन्होंने कहा कि जिन लोगों का सी डी फोर काउंट 500 से कम हो चुका है उनको एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी मिलनी चाहिए, यानी कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग्स उनको मिलने चाहिए। यहाँ पे देखिए ये है सी डी फोर काउंट जो हमने अभी डिस्कस किया। ये काइंड ऑफ इम्यूनिटी को दर्शाता है। नॉर्मल लोगों में होता है 500 से 1600 के बीच में, और 500 से कम हो जाए तो इसका मतलब शरीर की जो इम्यूनिटी है वो काफ़ी कम हो गई है। उसके बाद में क्या है, उसके बाद में देखिए नई 2013 की गाइडलाइंस के बाद में अब डब्ल्यू एच ओ ने नई गाइडलाइंस जारी करी हैं। उन्होंने कहा कि देखिए सी डी फोर काउंट को आप इग्नोर कर दीजिए, जो लोग एड्स से पीड़ित हैं उनको आवश्यक रूप से एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी मिलनी चाहिए और जितना जल्दी हो सके वो मिलना चाहिए। इस डिसीजन के बाद में जो 4.5 लाख, लाख जो डेथ्स हैं उनको अवॉइड किया जा सकता है। वे फॉरवर्ड में क्या आता है, वे फॉरवर्ड में यह आता है कि देखिए अभी हमारे देश को 1600 जो ट्रीटमेंट डिलीवरी सेंटर्स हैं उनको एक्सपेंड करने की आवश्यकता है और जल्द से जल्द उन लोगों को आइडेंटिफाई किया जाए जो एच आई वी यानी एड्स से जो पीड़ित हैं उन लोगों को आइडेंटिफाई किया जाए और उनको जल्द से जल्द एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी प्रोवाइड की जाए ताकि एक प्रकार से जो डेथ्स हैं वो अवॉइड की जा सके। और इसके लिए कम्युनिटी बेस्ड टेस्टिंग को भी बढ़ावा देने की आवश्यकता है। तो ये वे फॉरवर्ड था। तो इस डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.